atiqahmed के तीसरे नंबर के बेटे असद का कल पुलिस के द्वारा encounter कर दिया गया। उमेश पाल हत्याकांड में असद मुख्य आरोपी था और काफ़ी दिनों से पुलिस से बचकर भागता फिर रहा था। encounter के बाद सोशल मीडिया पे ये encounter ट्रेंड कर रहा था। सोशल मीडिया के इतर भी लगातार इस encounter की बात हो रही थी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सदन में यह बयान दिया था कि माफियाओं को मिट्टी में मिला देंगे। ऐसे में तमाम लोग इस encounter पे लगातार सवाल उठा रहे हैं। वही सत्ता पक्ष लगातार अपने आ, कामों का जो है वो सराहना कर रही है और अपनी पीठ थपथपा रही है। मुख्यमंत्री के द्वारा अधिकारियों को शाबाशी भी दे दी गई है। ऐसे में इस मुद्दे पर लखनऊ की जनता के हम साथ हैं, उनसे बातचीत करेंगे, उनसे पूछेंगे कि लखनऊ की जनता इस encounter पे क्या रुख रखती है, क्या उत्तर प्रदेश सच में माफिया मुक्त हो गया है या फिर जो दावे किए जाते हैं उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, भारतीय जनता पार्टी द्वारा कि वो जीरो टॉलरेंस की नीति पे काम करती है, माफियाओं को बख्शने का काम नहीं करती है, कितना सफल ये हो पाया। हमारे साथ कुछ लोग हैं, इनसे हम बातचीत करेंगे, इनसे हम जानेंगे कि कितना जो है उत्तर प्रदेश सरकार अपने दावों पर खरी उतर रही है। क्या नाम है आपका?
कार्तिक है।
आ, कल असद का encounter हो गया, लगातार कुछ लोग इस पे सवाल भी उठा रहे हैं और कुछ लोग इस encounter की तारीफ भी कर रहे हैं।
जी।
तो किस प्रकार से लखनऊ की जनता इस चीज़ को देखती है? क्या जो माफिया मुक्त की बात सरकार कर रही थी उस पर खरी उतर रही है?
देखिए देखिए अगर इस आ, किसी एक चीज़ को लेकर हम ये नहीं बोल सकते कि माफिया मुक्त हो रहा है। आज की डेट में बहुत सारे मर्डर हो रहे हैं, बहुत सारे रेप हो रहे हैं, बट अगर वो चीज़ मीडिया में हाईलाइट हो रहा है तो उसका कार्रवाई हो रही है। जो चीज़ मीडिया पे हाईलाइट नहीं हो रही उस चीज़ का कोई भी कोई संज्ञान नहीं ले रहा है।
संज्ञान नहीं ले रहा।
तो हाँ ठीक है, माफिया का जो भी उन्होंने एक्शन लिया, पुलिस ने encounter किया, अच्छी बात है, मरना चाहिए था उसको, आपने मारा। लेकिन एक नया प्रभारी एक सिस्टम रहता है कि आपको पहले उसको कोर्ट में पेश करना होता है, सारी चीज़ें कोर्ट, अगर पुलिस वाले ही अगर सब कुछ बन जाएगा तो वो सब गलत होगा।
नहीं, पुलिस का कहना है कि मुठभेड़ हुई, वो भागता फिर रहा था, उस पर जवाबी कार्रवाई में वो मारा गया।
देखिए उन्होंने बोल दिया, ऐसा कोई सबूत तो नहीं पेश किया जनता के बीच में कि भैया ऐसा कुछ हुआ, उन्होंने बोल दिया, हमने मान लिया, तो ऐसा नहीं हो सकता है ना।
तो क्या आप भी संशय कर रहे हैं?
बिल्कुल संशय का विषय है, क्योंकि आज की डेट में लखनऊ के अंदर बहुत सारे मर्डर केस हो रहे हैं, बहुत सारे रेप हो रहे हैं, बहुत कुछ हो रहा है। आज तक उस पर किसी ने कोई कार्रवाई नहीं की। कार्रवाई सिर्फ उसी पे हुई है जिसको मीडिया ने उछाल दिया, जिसको मीडिया ने बना दिया। और बात इसको उछालने की क्यों बात है, क्योंकि वो सपा पार्टी का भी था एक ना एक, भैया योगी जी का उनसे एक वो भी मामला चल रहा है सपा से, छत्तीस का
छत्तीस का आंकड़ा।
नहीं तो अखिलेश यादव ने तो बाकायदा सदन में कहा था जब उमेश पाल की हत्या हुई थी कि आपकी सरकार में जो है वो लॉ एंड ऑर्डर सही नहीं है।
आंकड़ा है।
समाजवादी पार्टी ने ही ये मामला उठाया था और समाजवादी पार्टी के नेता जो है वो बसपा का प्रोडक्ट बता चुके हैं atiqahmed को।
देखिए ये सब बोलने के सिवा और सिर्फ जुमले हैं इनके, और कुछ नहीं। इनको सिर्फ और सिर्फ अपने आप को बढ़ाना है, सिर्फ जनता को चूतिया बनाना है और इनको कुछ नहीं करना। आज मोदी जी ने सबको कटोरा पकड़ा के यहाँ पे बैठा दिया। आप चले जाइए, पेट्रोल तो वो महंगा हो रखा है, आप चाहे एलपीजी आज की डेट में साढ़े चार सौ रुपये आता था, आज की डेट में साढ़े ग्यारह सौ रुपये का आ रहा है। तो इन्होंने सिर्फ बेवकूफ़ बना रखा है जनता को और कुछ नहीं कर रखा।
आपका क्या नाम है?
महेश सरकार।
तो किस प्रकार से देखते हैं यूपीएसटीएफ की इस कार्रवाई को?
देखिए, एसटीएफ जब आपने एक कानून बनाया है, ये तो कानून को आप बंद कर दीजिए। जो फैसला जब एसटीएफ को ही करना है, पुलिस को ही करना है, ये अदालतें को ख़त्म कर दीजिए, अदालत मत चलाइए। जब आपने एक न्याय पे ला रहे हैं तो ये हर बार ये कह देते हुए मुठभेड़ में भाग रहा था, मारा गया, तो क्या पुलिस वाले चूड़ी पहनते हैं, क्या करते हैं? बात यहाँ भी है, जब कानून है, एसटीएफ ने जो कार्रवाई, जो आदेश मिलेगा वो करेगी जनता। अगर आपने न्यायालय बनाए हैं तो न्याय में जो है फिर उसको न्याय पे छोड़िए। और जो अगर गुंडा है तो भाई खाएगा सजा, उसने गलती जुल्म की
नहीं, आपने न्यायालय की बात की, यह ऐसा पहला मामला था। करीबन सैकड़ों से ऐसे मामले हैं जिसमें atiqahmed वो बरी हो चुका था, कई गवाह जो है वो मुकर चुके थे और एक ये ऐसा पहला मामला जिसमें उस पर कार्रवाई हुई थी।
नहीं तो नहीं तो वहाँ पे नहीं नहीं नहीं, वो अच्छी बात है। कार्रवाई न्यायालय में या कराने वाले जब ऊपर नीचे तक का करप्शन होगा तो हर चीज़ का भी वही हो। अगर आप कानून हमारा सख्त होगा तो हर चीज़ सही होगी। जब हम कानून में ढील डालेंगे, हैं, चाहे किसी पार्टी का, हमें हम लोगों को पार्टी से नहीं मतलब है। पार्टी तो गवर्नमेंट आज इनके साथ कल वो है।
क्या उत्तर प्रदेश जो है माफिया मुक्त हो रहा है, जो सरकार दावे कर रही है, उस पर कितनी खरी उतर रही है?
देखिए, पच्चीस परसेंट हम मान सकते हैं, पचहत्तर परसेंट नहीं मानते।
पच्चीस परसेंट मान रहे हैं,
हाँ, पच्चीस परसेंट हो रहा काम, पचहत्तर परसेंट भी वो है।
अभी वो पचहत्तर परसेंट वो है। तो इसके पहले कोई ऐसी सरकार थी जो जो आप पच्चीस परसेंट आप कह रहे हैं, क्या वो पचास परसेंट या पचहत्तर परसेंट तक माफिया मुक्त करने के दावे को अपने सही बताती थी?
वो तो सब ये तो भाषण सब बहुत से देते हैं और सब करते हैं। चोर चोर मौसेर भाई, कल हम आपको गरिया रहे हैं, फिर आपके साथ बैठे चाय पी रहे हैं, ये तो सब चला करता है। ये पार्टी आज उनके साथ है, कल उनके साथ है, इसका कोई भरोसा नहीं। नेताओं का कोई भरोसा नहीं, कल हम खुद ही कहाँ मार जाएं, क्या कर जाएं। <laughs>
बेबाकी से जो है लखनऊ की जनता अपनी राय रख रही है। कुछ और लोगों से हम जानना चाहेंगे कि क्या उत्तर प्रदेश सच में माफिया मुक्त हो रहा है? सरकार जो लगातार वादे कर रही है, लगातार दावे कर रही है जीरो टॉलरेंस की नीति पे, कितनी खरी उत्तर प्रदेश की योगी सरकार उतर रही है? क्या नाम है आपका?
मेरा नाम लेखेंद्र चतुर्वेदी।
जिस तरीके से उत्तर प्रदेश की सरकार माफियाओं पे कार्रवाई कर रही है, बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है, अभी असद का encounter हो गया, पुलिस की मुठभेड़ में वो मारा गया, किस प्रकार से आप देखते हैं, क्या सच में उत्तर प्रदेश माफिया मुक्त हो रहा है?
बिल्कुल हो रहा है माफिया मुक्त। 40 साल से अतीक जी, अतीक का साम्राज्य था और 40 साल से कोई गवाह उपस्थित नहीं होता था, सारे केस ऐसे निबट जाते थे। विदेशी असलहे मिल रहे हैं और इस तरीके से आदमी उनतालीस दिन बाद ढूंढा जा रहा है। एसटीएफ ने उसके बाद रडार पे लिया और मिल गए तो मार दिया।
सभी विपक्षी पार्टियां जो हैं इस encounter पे सवाल उठा रही हैं। ओवैसी का कहना है कि आ, केवल encounter की राजनीति जो है भारतीय जनता पार्टी कर रही है। अखिलेश यादव भी लगातार इसका विरोध कर रहे हैं। किस प्रकार से आप देखते हैं?
नहीं, एन, एन, encounter की राजनीति नहीं हो रही है। उमेश यादव मरा था, वो भी तो उमेश पाल मरे थे, वो भी तो किसी के लड़के थे, वो भी तो किसी के पुत्र थे। राजू पाल की हत्या हुई, वो भी तो किसी के थे। तो जैसा हो रहा है उसका भाई बाबा माफिया मुक्त प्रदेश की बात कर रहे हैं और वो उस पर अपने जो बताए रास्ते पे चल रहे हैं।
सौ में से कितने नंबर देंगे आप इस योगी सरकार को माफिया मुक्त करने में?
हम सौ में से हम सौ में से सौ नंबर देंगे।
सौ में सौ नंबर देंगे। और जो लगातार विरोध कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश सरकार का विरोध कर रहे हैं, कई नीतियों का विरोध कर रहे हैं और encounter का भी विरोध कर रहे हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे, क्या कुछ?
तो उन्हीं के तो पाले पोसे हुए हैं जो विरोध कर रहे हैं। ये सब फलीभूत कहाँ से हुए हैं? फलीभूत तो वहीं से हुए।
क्या नाम है आपका?
सतीश कुमार पाठक।
सतीश जी, ये बताइए कि उत्तर प्रदेश सरकार की जो कार्रवाई है माफियाओं को लेकर, चाहे वो बुलडोजर की कार्रवाई हो, चाहे किसी पर कार्रवाई हो, कितना जो है ये दावा सही साबित है कि माफियाओं पर जो है शिकंजा कसता जा रहा है?
बिल्कुल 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 बिल्कुल। करीब करीब एट्टी परसेंट तो कसी रहा, अभी बीस परसेंट बाकी है, वो भी हो जाए तो फिर हंड्रेड परसेंट हो गया समझ लीजिए। क्योंकि अभी भी कुछ माफिया जेल में बैठ कर अपना चला रहे माफियागिरी। अब बताइए, अतीक ने जेल से बैठे बैठे ही उनका काउंट वो करवा दिया, मर्डर करा दिया राजू पाल का। तो ये कोई वो थोड़ा ना, ये दब कहाँ रहे थे? तो जब तक दो चार काउंटर और नहीं होंगे बड़े बड़े माफियाओं के, तब तक ये देश नहीं सुधरने वाला, प्रदेश नहीं सुधरने वाला है। अभी तो दो चार और जाएंगे तो समझ में आ जाएगा कि हाँ, बाबा का बुलडोज़र चल भी रहा है और अपना
यानी इस प्रकार की पुलिसिया कार्रवाई जो है होती रहनी चाहिए।
हाँ ठीक, हाँ बिल्कुल होती रहने, तभी तो पब्लिक में भय पैदा, माफियाओं में भय पैदा होगा, नहीं ऐसे कैसे भय पैदा होगा। और देखिए पहले की सरकारें थी, कितना माफिया राज था, आप खड़े नहीं हो सकते थे, आप कोई काम नहीं कर सकते थे, गुंडा टैक्स लेने आ जाते थे आदमी कि भाई फलाने नेता ने भेजा इतना पैसा दो, तो कम से कम अब ये तो नहीं सुनने में आ रहा है।
तो जिस तरीके से आप आप प्रशंसा कर रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार की, लेकिन तमाम विपक्षी पार्टियां जो हैं वो विरोध कर रहे हैं इनकी नीतियों का।
विपक्ष का काम ही है विरोध करना, अगर वो समर्थन में आ गए तो फिर तो सारा सिस्टम ही खत्म हो गया ना। तो विपक्ष तो विरोध करेगी करेगी, और ये सब उन्हीं के तो पाले हुए हैं, चाहे वो बसपा हो चाहे सपा हो, उन्हीं के पाले हुए लोग हैं। तो और हम तो चाहते हैं कि भाई माफिया राज ख़त्म हो और जो ये लोग की इंडस्ट्री लगाने की जो विचार है उसमें सफल हो, जो बेरोजगार लोग हैं उनको रोजगार मिलेगा, और नहीं तो इस तरह इंडस्ट्री थोड़ा लग पाएगी माफियाओं के राज में।
तो आपको क्या लगता है कि कितना जो है वो लाभ मिलेगा भाजपा को आने वाले लोकसभा चुनाव में इस कार्रवाई का?
हंड्रेड परसेंट मिलेगा इसका लाभ, हंड्रेड परसेंट।
तो इस प्रकार से आपने देखा कि लखनऊ की जनता जो है वो बेबाक तरीके से इस मुद्दे पर अपनी राय रख रही है और कुछ लोगों ने इस कार्रवाई पे सवाल भले ही उठाए हो, लेकिन ज़्यादातर लोगों का यह मामला है कि ऐसे दुर्दांत अपराधियों का ऐसा ही अंत होते रहना चाहिए। उत्तर प्रदेश की सरकार सराहनीय कार्य कर रही है और लगातार माफिया मुक्त प्रदेश की जो विचारधारा है, जो कल्पना है, वो साकार होते देखी जा सकती है। कैमरा पर्सन विजय के साथ मैं विवेक शाही, prime TV lucknow.